बचो आज इस वीडियो में हम Class 8 Maths की Exercise 6.3 स्टार्ट करने वाले हैं और यहां से हमारा Square Roots का Concept भी स्टार्ट हो रहा है अब Square Roots होते क्या है? जैसे कि Addition का Opposite होता है Subtraction For example, कोई Number आपको दिया है 10 आपने उसमें 2 Add किया, 12 हुआ अगर आप 2 Subtract कर दे तो फिर से वही नंबर आ जाएगा Okay, Multiplication जो Operation है उसका Opposite होता है Division For example, आपने 8 को Multiply किया 5 से 8, 5,040 अगर 40 को आप Divide कर दे 5 से 5, 8,040 फिर से 8 आ गया Similarly, Square का Opposite होता है Square Root यानि कि अगर आपने Square किया 9 का 9 का Square कितना होता है? 81 अगर आप Square Root of 81 करे 81 का Square Root होता है 9 Simple, Okay Edition का जैसे Subtraction Opposite होता है, Multiplication का Division ऐसे ही Square का Opposite Square Root होता है अब Square Root का Symbol क्या है? Square Root हम ऐसे लिखते हैं जिसे यहाँ पर आपने लिखा Square Root of 81 Language में नहीं लिखना है इस तरीके से हम Square Root को लिखते हैं 81 इसका मतलब है Square Root of 81 which is 9, Okay Square Root of 64 64 का Square Root यानि कि 64 किसका Square होता है? 8 का यानि कि इसका Square Root है 8, Okay 100 का Square Root कितना होगा? 10 Hopefully Square Root का Concept आपको Clear हुआ हो अगर और Example आपको दे, यह Number और Squares आपने देखे थे First Exercise की Table में 1 का Root 1 होता है 4 का Root 2 होता है 9 का Root 3 होता है opposite होता है मतलब बिल्कुल जैसे कि यहाँ पर 13 का Square 169 था 169 का Root 13 होता है, Okay Root 324 will be equals to 18 अब Exercise में जो Questions हैं आपके सबसे पहले तो दो Methods हैं Repeated Subtraction and आपके Prime Factorization जिससे आप किसी Number का Root find करते हैं क्योंकि कोई बहुत बड़ा Number अगर आपको दे दिया जाए माननीजे 625 और पूछे यह किसका Root है तो Obviously इतने यहाँ तक तो हमने Squares Learned भी नहीं किये हैं 20 तक आपको का गया है But still हमशर कई बार बच्चे इसमें भी Confuse हुजाते हैं आपको दिया गया Root 256 256 का Root कितना होगा अगर हमें Squares Learned नहीं है तो कुछ methods भी होने चाहिए जिससे आप Root exam में find कर सके तो इस exercise में वही है हाला कि starting के एक दो questions unit digits से related ही है तो पहले हम वह कर लेते हैं इसके बाद मैं आपको repeated subtraction का concept बताऊंगी उसके question करेंगे और फिर हम prime factorization से कैसे हम root निकालते हैं वह देखेंगे तो चलिए direct exercise पर चलते हैं 6.3 6.3 सबसे पहला question है आपका what could be the possible once digit of the square root of each of the following numbers वन मांक का question है इन numbers के square root में possible unit digit क्या हो सकती है एक number का square 9801 है आपको यह नहीं बताना कि वो number क्या है उस number के सिर्फ unit digit बता दीजे जैसा कि मैंने आपको कहा square root square का opposite है आपको अब यह सोचना है किस number के square के end में 1 आता है एक तो 1 के obviously 11001 तो यानि कि इसका जो भी root होगा उसकी unit digit या तो 1 हो सकती है 2 2 का square और हम करिए उसके last में 4 आता है 3 में 9 4 में 16 5 के square में 5 यानि 6 के square में 36 सेवन के square में 47049 09 आता है 9 के square में 81 यानि की last में 1 आता है तो यह किसी ऐसे number का square भी हो सकता है जिसके last में 9 हो तो possible unit digits आप जानते हैं कोई भी number जो 9 से end होगा यह हमने first exercise में देखा था मान लीजे 289 के square की unit digit हमेशा 1 होगी क्योंकि 289 289 से जब multiply होगा तो 99081 last में सबसे पहले 1 लिखा जाएगा उसके बाद कुछ भी हो आगे number unit digit fix है कि 1 रहेगी तो यहां पर अगर किसी number की unit digit 1 है तो उसके square root का जो जो भी number होगा उसकी possible unit digit तो इसका answer आप लिखेंगे जादा कुछ explain नहीं करना है possible unit digits क्या हो जकती है 1 और 9 क्योंकि इनी के square में last में 1 आता है 99856 लास्ट में 6 है किन square किन number के square में last में 6 आता है possible unit digits क्या हो सकती है एक तो देखें unit digit एक तो last में आपके 4 4 4s are 16 वहां पर 6 आता है तो इसकी possible unit digit 4 हो सकती है या फिर 6 6 are 36 वहां पर भी 6 आता है 4 and 6 next 998 001 फिर से वही है तो यहां पर 1 होगी या फिर 9 होगी simple next is 657 66025 जो भी number है बहुत बड़ा number है root आपको नहीं निकालना है लेकिन गरने की बात नहीं है सिर्फ unit digit बतानिये यहां पर unit digit 5 है किसके square में last में 5 आता है 5 के square में ही शिर्फ 5 5's are 25 15 का square होता है 225 25 का square होता है 625 35 का square होता है 1225 जितने भी number के last में 5 आएगा उनी की ही unit digit 5 होगी तो यहां पर अगर unit digit 5 है मतलब जो भी जिस भी number का ये square है उसमें एक चीज तो confirm है आगे कोई भी number हो लेकिन last में 5 है तो possible unit digit कितनी होगी unit digit possible नहीं confirm है कि इसकी unit digit जो है वो 5 ही होगी और किसी के square में last में 5 नहीं आता clear है next थोड़ा सा सोच के करना है बस और कुछ नहीं है बिना calculate कि बताओ कि इन में से कौन से number perfect square definitely नहीं है तो जिनकी end में ये भी हम लोग पॉस्ट इक साइज में कर चुके हैं जिनकी end में 2, 3, 7, 8 ये आते हो या फिर 1, 0, 3, 0, 5, 0 number of zeros odd हो वो numbers हमारे perfect square नहीं होते ये आप देखते ही बता सकते हैं चलिए start करते हैं 2, 3, 7, 8 याद रखिएगा इसके last में 3 है तो आप लिखेंगे not a perfect square एक perfect square ये हो ही नहीं सकता why because unit digit is 3 because unit digit is 3 simple ये भी नहीं हो सकता 2, 3, 7, 8 हमने याद किया है आप कहेंगे unit digit 7 है that is why it is not a perfect square unit digit 8 है 2, 3, 7, 8 8 भी unit digit नहीं हो सकती क्योंकि जितने भी number है उनके square में 1 to 9 आप चेक कर लीजे कहीं पर भी last में 8 नहीं आता है तो यानि कि आप लेखेंगे not a perfect square because unit digit is 8 simple 4, 4, 1 last में 1 है तो ये perfect square हो सकता है क्योंकि 1 के square में और 9 के square में unit digit 1 होती है 81 में भी 1 और इसमें भी 1 so yes ये perfect square हो सकता है अब हम आते हैं root निकालने का जो पहला method है जो कि actually काफी lengthy है सबसे पहले find the square root of 100 100 का root आपको निकालना है वैसे हम जानते हैं कि 110 का square है but still question में का गया है method यूज करिए repeated subtraction repeated subtraction में क्या होता है पहले method बता देते हैं उसके बाद question करेंगे जैसे कि थोड़ा बहुत आप नाम से भी समझ रहे होंगे repeated subtraction आपको subtract करना है repeatedly subtract लेकिन करना किसको है suppose करिया आपको root निकालना था 64 का आप सबसे पहले 64 लिखेंगे यहाँ पर आप 64 से odd numbers minus करते हुए जाएंगे odd number क्या होते हैं हमारे 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 एक number को छोड़के हर next number odd number ही होता है तो इनको हम minus करेंगे सबसे पहले minus करेंगे 1 64 से 1 minus किया कितना है 63 next हमने minus किया 1 के बाद कौन सा number आता है 3, 3 minus करिए कितना होगा 60 अब minus करिए 5 कितना होगा 55 5 के बाद 1, 3, 5 7 minus करेंगे 48 फिर 9 minus करेंगे 39 9 के बाद 10, 11 minus करेंगे 8, 2, 28 फिर 13 minus करेंगे 8 minus 3 is 5 2 minus 1 is 1 15, फिर 13 के बाद आता है 15, 15 minus करेंगे 0 तब तक minus करना है जब तक की last में 0 ना आ जाए और minus क्या करना है repeated subtraction में subtract करना है odd numbers को पहले 1 minus करिए फिर 3 करिए 5, 7, 9, 11, 13 15, 17, 19, 21, 23 करते जाएए जब तक की 0 ना आ जाए अब कितनी बार यहाँ पर आपने subtract किया है वो count कर लीजे यह देखिए 1, 2, 3 then 5 हो चुक है 4, 5, 6, 7 and 8 तो आप लिखेंगे 8 times repeated subtraction 8 times 8 times repetition 8 बार जो है subtraction की repetition हुई है बार बार subtract किया है हमने so root 64 64 का ही root आप निकाल रहे थे ना जितनी बार आपको minus करना पड़ा odd numbers को वह इसका root है 8 बार करना पड़ा मतलब कि 64 का root 8 है clear है चलिए question पर आते है exercise के third question था find square root of 100 पहले 100 का बताएए कि square root कितना होगा आप यहाँ पर लिखेंगे 100 माइनस करेंगे 1 99 माइनस करेंगे 3 96 फिर 5 91 7 84 9 75 11 माइनस करेंगे 4 6 64 11 12 13 माइनस करेंगे 1 5 51 15 माइनस करेंगे 6 4 माइनस 36 15 के बाद 16 17 माइनस करेंगे 36 माइनस 17 will be 19, 17 के बाद 18, 19 minus करेंगे, 19 minus 19 is 0, कितनी बार आपने minus किया, count कर लीजे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, minus के signs count करने है, 8, 9 and 10, 10 times repetition, तो last में आप लिखेंगे, 10 times repetition, repetition, so root 100, क्योंकि आप 100 का root निकाल रहे थे, 10 बार आपको minus करना पड़ा, यानि कि 100 का root 10 होता है, next is 169, second part इसी का ही है, 169 में से पहले 1 minus करिए, 168, फिर minus करिए 3, 165, 5 minus किया, 160, 7 minus किया, 153, 7, 8, 9 minus करेंगे, 144, 11 minus करेंगे, 33, 13 minus करेंगे, 120 बचेगा, 120 में से 15 minus करेंगे, 105, 105 से 17 minus करेंगे, 88, 17, 18, अब 19 minus करेंगे, 9, 7 minus 69, अब 19 में से 20, 21 minus करेंगे, 21, 8, 4, 48, 23 minus करेंगे, 5, 4 minus 2 is 2, 25, 21 के बाद, sorry, 23 के बाद, 24, 25, minus करेंगे, 0, okay, कितनी बार subtraction किया है, count करिए, minus के sign count कर लीजे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 13 तक हो चुका है, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13 times आपने subtraction का जो operation है, उसको repeat किया है, तो आप लिखेंगे, 13 times, repetition, repeat I, TIO, and so, root 169, जो आप find कर रहे थे, वो 13 है, clear है, यह है, repeated subtraction, हलागी कभी आपको root निकालना हो, यह method बहुत lengthy है, इतना कौन subtract करेंगे, आगे आपको इससे भी easy methods मिलेंगे, but, अगर question specifically बोलता है, कि इसी method से करिए, तो फिर आपको obviously ऐसे ही करना पड़ेगा, repeated subtraction, subtract करते जाना है, और numbers को, और numbers बढ़ते जाएंगे, पहले 1 से start करेंगे आप, तो कि पहला और number 1 ही होता है, उसके बाद 357, तब तक करते जाएंगे, जब तक last में 0 ना आए, और फिर देखिए, आपने कितनी बार subtraction को repeat किया है, जो operation है आपका, minus signs को count कर लीजिए, उसी का ही number हमारा root होता है, next number है हमारा prime factorization method, देखिए, यह important है, prime factorization, नाम से यहाँ पर भी पता लग रहे हैं, आपको number के क्या करने है, prime factor करने है, factorization तो आप, फिफ्ट क्लास से ही करते आ रहे हैं, कोई भी number आपको दिया हुए, सपोस करिए, आपका number है, 256, हलाकि हम जानते हैं, 256, 16 का square होता है, बट अगर आपको याद नहीं है, exam में, 256, प्राइम factors में आप जानते हैं, 2 से आप चेक करेंगे, सबसे पहले उसके बाद 3 से करेंगे, प्राइम number से चेक करते हैं, 2 1s are 2, 2 2s are 4, 2 8s are 16, 168, 2 6s are 12, क्योंकि 1 पर table नहीं चलेगी, 12, 2 4s are 8, 2 3s are 6, 2 2s are 4, 2 1s are 2, 1 बचा 12 हो गया, 2 6s are 12, 2 8s are 16, 2 4s are 8, बाइचांस 2 2 ही आ रहे हैं सभी में, 2 2s are 4 and 2 1s are 2, अब इतना करने के बाद, आपको लिखना है, question था आपको root निकालना था 256, तो आप लिखेंगे root में, 256 की जगे आप ये लिख सकते हैं, 2 2 2 2 2, कितनी बार हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8, अब यहां पर pairs बना लेजे, pair मतलब दो-दो के group, ये एक pair है, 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 root के अंदर से अगर किसी number को बाहर आना है, तो pair बना लेकर pair में से सिर्फ एक ही number बाहर आता है, यानी कि ये जो 2 2 2 है, इन में से एक 2 बाहर आजाएगा, इस pair में से एक 2 बाहर आएगा, third pair से एक 2 बाहर आएगा, और यहां से एक 2 बाहर आएगा, root में कुछ नहीं बचेगा, आप का आंसर होगा, 2, 2's are 4, 2's are 8, 2's are 16 यानि कि root 56 जो है वो 16 होता है 16 का square 256 होता है या फिर आप कहेंगे 256 का root 16 होता है clear है एक और question कर लेते हैं फिर exercise में तो काफी questions आपको दिये ही हुए है for example आपको root निकालना है 3136 का चलिए prime factor करते हैं 2 से cancel हो जाएगा 3 पर table चलेगी 2 1s are 2, 1 बचा 11 हो गया 2 5s are 10, फिर से 1 बचा 13 हो गया 2 6s are 12, फिर से 1 बचा 16 हो गया 2 8s are 16 अब 2 पर 1 की तो table चलेगी ने 15 पर table चलाएंगे हम 2 7s are 14, 1 बचा 16 हो गया 2 8s are 16, 2 4s are 8 अब बच्चों की तरह से division मत करिएगा calculation आपकी इतनी अच्छी होनी चाहिए कि आप जो छोटे numbers है 2 3 5 7 उन से तो direct total list multiply कर ही सके 2 7 पर table चलेगी 2 3s are 6, 1 बचा 18 हो गया 2 9s are 18, 2 2s are 4 फिर से 2 से जाएगा 2 1s are 2 3 19 हो गया 2 9s are 18, 1 12, 2 6s are 12 again 2 से 2 19 पर table चलेगी 2 9s are 18, 2 3s are 6 sorry not 6, 2 9s are 18, 1 बचा था 16 हो गया था 2 8s are 16, 98 अब फिर से 2 से 2 4s are 8, 2 9s are 18 अब 49 2 से की table में नहीं आता 2 के बाद 3 चेक करेंगे 3 का divisibility rule क्या है दोनों को add कर लीजे 9 plus 4, 13 होता है 3 की table में भी नहीं आएगा 5 से चेक करिए, time number से चेक करिए 5 की table में भी नहीं आएगा 49 वैसे हम जानते है 7 का square होता है 7 7 049, 7 1 07 आपको find करना था 3 1 3 6 का root आपने इसके prime factor किये 2 2 2 2 2 2 2 2 2 6 times 2 आया और उसके बाद 2 बार 7 आया फिर से आप pair बनाएंगे पेर्स में से इस pair से 2 बार आएगा इस pair से एक और 2 बार आएगा यहां से 2 and 7 2 2 0 4 4 2 0 8 8 7 0 56 यानि कि यह 56 का 56 इसका root है यह आपका answer होगा यह है prime factorization hopefully clear हुआ हो बाकि अभी हम questions practice करेंगे तो वहां से और अच्छे से आपको समझ में आएगा 4th question है prime factorization से root आपको find करने सबसे पहला number है आपका 729 729 729 का root आपको find करना है चलिए prime factor करिए 729 के 729 2 की table में नहीं आएगा obviously 3 में check कर लिए 7 plus 2 9 9 plus 9 18 18 क्योंकि 3 की table में आता है यह भी आएगा 3 2 0 6 1 बचा 12 हो गया 3 4 0 12 3 3 0 9 यह भी 3 की table में आएगा 24 पर चलेगे table क्योंकि 2 पर तो चल नहीं सकती है 3 8 0 24 3 1 0 3 फिर से 3 से divide करेंगे 3 2 0 6 7 8 21 हो गया 3 7 0 21 3 9 0 27 3 3 0 9 3 1 0 3 root 7 2 9 था root में 7 2 9 की जगे आप क्या लिखेंगे 3 3 3 3 3 3 1 2 3 4 5 6 prime factorization का यही मतलब है आप number को उनके multiplication की form में लिख सकते हैं अब pairs बनाईए एक 3 बार आया एक 3 और आया एक इस pairs से आया 3 3 3s आर 9 9 3s आर 27 27 आपका answer है next 400 second part 400 के factors करिए 2 की table में आएगा 2 2 0 4 00 2 1s आर 200 2 5s आर 10 0 2 2 0 4 2 5s आर 10 25 5 5s आर 25 5 5 1 0 5 तो आप लिखेंगे root 400 था 400 का root आपको निकालना था root 2 2 2 2 2 4 times 2 and 2 times 5 pairs बनाए हमने एक इस pair से 2 बार आया 2 and then 5 2 2 0 4 4 5 0 20 400 देखे 20 का root होता यह हम जानते भी थे third part है आपका 1 7 6 4 इसका root find करना है तो पहले 1 7 6 4 के factors करेंगे 2 8 0 16 2 8 0 16 2 2 0 4 2 4 0 8 4 0 8 2 1 0 2 अब 2 से नहीं जाएगा 4 4 8 plus 1 9 3 से चला जाएगा 3 1 0 3 3 4 0 12 3 7 0 21 फिर से 3 से 3 4 0 12 3 9 0 27 49 7 7 0 49 7 1 0 7 तो इसके prime factor हुए 2 2 3 3 7 7 pair बनाए है 2 3 7 का pair बना एक 2 बार आया 3 और 1 7 2 3 0 6 6 7 0 42 यह हमारा answer है 4th question है काफी सारे questions है 4 0 9 6 4 0 9 6 2 से जाएगा 2 5 0 10 1 बचा 2 6 0 12 2 1 0 2 2 2 0 4 2 8 0 16 2 6 0 12 2 4 0 8 2 3 0 6 2 0 12 2 1 0 2 2 6 0 12 2 8 0 16 2 4 0 8 2 2 0 4 2 1 0 2 2 2 0 8 2 0 8 2 0 2 2 0 2 2 0 10 1 0 8 10 12 12 times 22 22 2 2 2 लिखेंगे एक pair ये बनेगा कितने 6 बार आएंगे 6 times 6 बार आजाएगा 12 में आप लिख लीजेगा तो यह आंसर हो जाएगा तो यह आंसर हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 टाइमस 2 भार आ जाएगा 2, 2, 0, 4, 2, 0, 8, 2, 0, 16, 2, 0, 32, 2, 0, 64 तो इसका आंसर होगा 64 यानि कि 4096 का रूट जो है वो 64 होता है Next question 9604 9604 सारी इससे पहरे question रह गया है 7744 फिफ्थ पार्ट 7744 टाइमस आपने किये 2 से जाएगा 2, 3, 0, 6, 1 बचा 17 हो गया 2, 8, 0, 16, 2, 7, 0, 14, 2, 2, 0, 4 फिर से 2 से जाएगा 2, 1, 0, 2, 18, 2, 9, 0, 18, 2, 3, 0, 6, 2, 6, 0, 12 2, 9, 0, 18, 2, 6, 0, 12, 2, 8, 0, 6 408, 8016, 808, 204, 2408, 2, 204, 242, फिर से 2 से 1, 204, 2, 204, 2, 1, 0, 2 यहाँ पर आता है 121 121, 3 की टेबल में नहीं आएगा क्यूंकि 2, 1, 3, 1, 4 होता है 5 में भी नहीं आएगा क्यूंकि last में 5 नहीं है 7 में चेक कर लीजे 7, 1, 0, 7 5, 51, 7 की टेबल में नहीं आता 7 में भी नहीं आएगा 7 के बाद कौन सा प्राइम नमबर आता है 11 11 की टेबल में आजाएगा 121 को जब आप डिवाइड करेंगे 11 से 11, 1, 0, 11 माइनस क्या 1 बचा 11 11, 1, 0, 11 यानि कि 11 से जब इसको डिवाइड करेंगे 11 बचेगा आपका क्वेशन फिर से 11, 1, 0, 11 तो रूट 7, 7, 4, 4 था इसमें आप लिखेंगे रूट 2, 2, 2, 2, 2, 2, 4, 5, 6 टाइनस आएगा 5, 6 और 2 बार 11 पेर बनाईए हैं ये एक पेर, ये एक पेर, ये एक पेर एक पेर, एक टू बार आएगा इस पेर से एक टू बार आएगा इस पेर से एक आएगा इस से और एक 11 आएगा 2, 2, 0, 4, 2, 0, 8 8 इंटू 11 इस 88 तो ये एनिक ये 88 का रूट है Next Next question is 6 9, 6, 0, 4 थोड़ा बड़ा है इसलिए करा देते हैं 9, अब मैं सिर्फ प्राइम फैक्टर्स करा रही हूं वही से आपको आइसर बता दूँगे आम शौर ये जो लांगविज है जिस तरही किसे लिखना है रूट के अंदर पहले ये नमबर आप रूट में लिखेंगे फिर रूट में इसके प्राइम फैक्टर्स करेंगे फिर दो-दो का ऐसे पेर दिखाएंगे फिर उनसे बाहर लाएंगे और मल्टिपलाय करेंगे यह आप खुद कर लीजेगा मैं आपको डिरेक्ट बता रही हूं कि प्राइम फैक्टर्स करके दिखा देती हूं सिरफ, 9, 6, 0, 4, यह 2 की टेबल में आएगा सबसे पहले, क्योंकि लास्ट में 4 है, 2, 4s are 8, 2, 8s are 16, 0 as it is, 2, 2s are 4, 2, 2s are 4, 2, 4s are 8, 0, 1, अब नहीं आएगा आगे, 2 की टेबल में, क्योंकि लास्ट में 1 आगया, 3 में चेक कर लेत 21, 3 बचा 30 हो गया, 7, 4s are 28, 2 बचा 121 हो गया, 7, 3s are 21, फिर से 7, 7, 4s are 28, and 7, 9s are 63, 6 बचा था, क्योंकि वहां से 7, 7s are 49, and 7, 107, आप इसको रूट के अंदर लिखेंगे, फिर पेर बनाएंगे, यह एक पेर होगा, यह एक पेर, कई बार बच्चे यहां पर भी पेर बना ल भूल नहीं है, कि आपको यही स्टेप्स फॉलो करने है, पेर सेक 2 बार आया, यहां से, एक यहां से 7 और एक 7, 2 इंटू 7, 2 7s are 14, 14, 7s are 98, तो इसका आंसर है 98, 5, 2, 5, 9, 2, 9, 5, 9, 2, 9 का रूट निकालना है, 2 की टेबल में तो अबिसली नहीं आएगा, 3 में चेक कर लीजे 9, 9 तो 3 की टेबल में आते हैं, 5 प्लस 2, 7, नहीं आएगा, यह 3 की टेबल में भी नहीं आएगा, अब चेक करते हैं, 7, 7 की टेबल में अच्छली यह आ जाएगा, 7, 59 पर टेबल चलेगे, 8, 7s are 56, 7, 8, 9, 3 बचा 32 हो गया, 4s are 28, and 7, 7s are 49, ओके, तो 8, 147, फिर से 7 की टेबल में आएगा, 7, 107, 1 बचा 14 हो गया, 7, 2, 0, 14, 7, 107, 121 को 7 से चेक कर लीजे, नहीं आएगा, वैसे इसमें हम जानते है, 121, 11 से जाता है, क्योंकि आपको पता होगा, 11 का स्क्वार ही 121 होता है, so 11, 1011, 11, 1011, 1, तो यहां से एक पेर बना 7 भार आया, यहां से एक पेर बना 11 पार रहा है, 11, 7, 1077, यह आपका अंसर है, नेक्स्ट इस, 8 पार्ट है, 9, 286, ओके दो यह बचे हैं, चलिए जिल्दी कर लेते हैं, 9, 2, 1, 6, 2, 4, 0, 8, 1, 12 हो गया, 2, 6, 0, 12, अब यहां पर 1 है, 1 पर टेबल नहीं चलती, 0 लगाईएगा, 2, 8, 0, 16, नेक्स्ट यह फिर से 2 स तू, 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 6 2 9 0 18 last में 3 3 0 9 3 1 0 3 ओके चलिए पेर्स बनाईगे ये एक पेर बनेगा आपका इससे एक 2 बार आएगा ये एक पेर बनेगा एक 2 और बार आएगा एक और 2 एक और 2 एक और 2 और एक यहां से 3 फिर आप इनको आपस में मल्टिफ्लाई करेंगे 2 2 0 4 4 2 0 8 8 2 0 16 16 2 0 32 32 इन्टू 3 96 तो यह आपका अंसर है यह 96 का रूट है नेक्स्ट क्वेशन 5 29 यह क्वेशन कॉम्प्लिकेटल है क्योंकि 5 29 में जब आप चेक करेंगे ये ना 2 की टेबल में आएगा ना 3 आप 2 से चेक करेंगे 5 29 नहीं आएगा 3 में भी नहीं आएगा 5 में भी नहीं आएगा लास्ट में 5 होना चाहिए 7 से चेक करेंगे नहीं आएगा 11 में भी नहीं आएगा 13 में भी नहीं होगा 13 14 15 16 फिर 17 से चेक करेंगे बहां पर भी नहीं 19 से करिए बहां पर भी नहीं 19 के बाद नेक्स नमर 18 21, 22, 23 आता है ये 23 की टेबल में आएगा क्योंकि ये 23 का स्क्वार होता है 23 2046 6 बच्चा 69 हो गया 23 3069 फिर 23 2023 तो आप लिखेंगे कई बार ऐसा question आजाता है exam में जो बहुत check करने के बाद भी काफी दूर जाके उसका हमें prime factor मिलता है तो ये 23 इसका answer होगा तो ऐसे नहीं हो जाना है कि आपने 7 8 तक चेक है नहीं आ रहा है आप सोचे कि शायद question गलत है या फिर मुझे ही नहीं आ रहा है कई बाद 23 23 के बाद next कौन सा number होगा 27 का तक भी जाना पड़ता है आपको next 8100 ये तो काफी easy है 8100 उसे करिए 2480 1 पर table नहीं चलेगी 0 लगाएंग 205 10 and 0 450 लिख देंगे which is wrong आपने 8 पर अगर table चलाए 2408 फिर आप 1 पर चलाएंगे table नहीं चलेगी तो 0 लगाएंगे उसके बाद 10 पर चलेगे 2510 0 2240 224 2510 2025 2 की table में तो इन नहीं आएगा 3 चेक कर लेते हैं 2 प्लस 2 4 4 प्लस 5 9 3 की table में आ जाए 9 3 की table में आता है 20 पर table चलेगी सबसे पहले 3 618 19 20 22 हो गया 3 7 0 21 3 5 0 15 फिर से 3 2 0 6 3 2 0 6 3 5 0 15 225 अब ये 3 की table में आ जाएगा 225 वेस 2 प्लस 2 4 प्लस 5 आ जाएगा ओके So 3 7 0 21 3 5 0 15 75 भी आएगा 3 2 0 6 3 5 0 15 25 5 से कटेगा ओबिसली 5 5 0 25 5 1 0 5 1 आ गया पेर बना लीजे ये एक पेर बना 2 बार आया ये एक पेर बना पेर से एक ही नंबर बार आता है एक 3 आ गया और 5 के पेर से 5 आ गया इनको मल्टिप्लाइ कर लीजे 5 3s are 15 15 2s are 30 30 into 3 3 3s are 9 90 तो यानि कि 90 आपका अंसर हो जाएगा 8100 का जो रूट है वो 90 होता है ये सारे question आपके खतम हुए hopefully जो concept है prime factorization का ये clear हुआ हो क्योंकि बड़ी classes में भी root जो हम find करते हैं वो actually prime factorization ही जादा suitable method है अगला question है for each of the following numbers find the smallest whole number by which it should be multiplied so as to get a perfect square number नीचे जो number आपको दिये हुए है ये perfect square नहीं है obviously last में 2 है हमें दिखाए दे रहा है एक 0 है 8 है 2748 से तो वैसे भी perfect square नहीं बनते परफेक्ट नहीं है लेकिन आपको इन्हें perfect square बनाना है किसी number से multiply करके जैसे आपको कहा जाए 8 एक perfect square नहीं है 8 को किसी से multiply करके आप perfect square बना सकते हैं बिल्कुल अगर हम 8 को 2 से multiply कर दे 16 बन जाएगा और 16 देखिए perfect square होता है 4 का square होता है ऐसे आपको करना है और उसके बाद उसका square root भी बताना है जो number आपको मिलेगा and this I think ये इसमें काफी time लग जाएगा questions भी काफी बचे हैं this we will do in part 2 अभी इतना ही रखते हैं आप सिफ्ट जो दो methods है हमारे repeated subtraction and prime factorization उनको देख लीजी अभी किस तरीके से उनसे हम root find करते हैं thank you so much for watching rest of the question we will cover in part 2 video